समझते हैं आज फंक्शन का बेसिक, ठीक है। फंक्शन हम लोग पढ़ेंगे, अभी तक हम लोग Relation पढ़ रहे थे, अब फंक्शन पढ़ेंगे, ठीक है। फंक्शन किसे कहते हैं उसको समझने से पहले हम लोगों को फिर थोड़ा सा पीछे चलना पड़ेगा, ठीक है। पीछे चलें तो हम लोग सेट की बात कर रहे थे। सेट के बारे में हम लोग जानते हैं सेट क्या होता है। किन्हीं भी वस्तुओं या फिर व्यक्तियों या फिर गिनतियों का ऐसा समूह जो डिफाइंड हो, जो सुपरिभाषित हो, या सुपरिभाषित समूह को ही हम लोग क्या कहते थे, सेट कहते थे। ये हम लोग सेट के बारे में अब नहीं जानेंगे। हम लोग अगर दो सेट ले लें, जैसे वन टू थ्री, बी एक सेट ले लिया, फोर एंड सिक्स, ठीक है, ये दो सेट हैं हमारे पास, दो समुच्चय हैं। इनका जब हम कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालते थे, कैसे निकालते थे बताइएगा? कार्टेशियन प्रोडक्ट हम कैसे निकालते थे? इंग्लिश में गलती चलती रहती है, कोई दिक्कत नहीं। कार्टेशियन की मेरे ख्याल से ये गलत होगी स्पेलिंग, कार्टेशियन जो भी है, ठीक है। कार्टेशियन प्रोडक्ट हम लोग निकालते कैसे, इसको हिंदी में क्या कहते हैं हम लोग कार्टेशियन प्रोडक्ट को? कार्तीय गुणन, कार्तीय गुणन लिख देते हैं, ठीक है, कार्तीय गुणन कैसे निकालते थे हम लोग? तो कार्तीय गुणन निकालना भी हम लोग जान चुके थे। अगर हम इनका कार्तीय गुणन निकालें, मतलब ए क्रॉस बी निकालें, कार्तीय गुणन ये तो होता था, ए वेक्टर होगा बी वेक्टर होगा, ए और बी का जब हम गुणा करते हैं उसी को हम कार्तीय गुणन कहते हैं, ठीक है। कैसे? तो पहले वन को फोर के साथ में लिखते हैं, फिर वन को सिक्स के साथ में लिखते हैं, तो ये आ जाते हैं हमारे ऑर्डर्ड पेयर। ऑर्डर्ड पेयर जो होते हैं ऐसे बना लेंगे हम one comma four one comma six, फिर two comma four two comma six, फिर three comma four three comma six. इस तरह से हम लोग ऑर्डर्ड पेयर बना लेते हैं। इनको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं ऑर्डर्ड पेयर को? क्रमित युग्म। क्या बोलते हैं? क्रमित युग्म, ठीक है। तो ये हमारे क्रमित युग्म है। तो इस ये क्रमित युग्म कितने हैं इसमें? एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, ऑर्डर पेयर है हमारे छः। तो ये हमारा कार्टेशियन प्रोडक्ट निकल आया। फिर हम लोगों ने एक बात की थी Relation की, ठीक है। Relation मतलब संबंध।
संबंध में हम लोगों ने ये जाना था कि जो संबंध होता है, जो Relation होता है, वो कार्टेशियन प्रोडक्ट का सबसेट होता है, उपसमुच्चय होता है। मतलब Relation जो होता है वो सबसेट होता है कार्टेशियन प्रोडक्ट का, मतलब ए क्रॉस बी का। मतलब Relation में जो भी अवयव आते हैं वो इसी से उठा करके रखे जाते हैं। हो सकता है इसके दो तीन अवयव आर, आर में हो, या फिर तीन चार अवयव आर में हो, या फिर हो सकता है सारे अवयव आर में आ जाए, मतलब Relation में आ जाए, लेकिन इनके अलावा एक्स्ट्रा Relation में कोई भी अवयव नहीं आ सकता। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि Relation में जो भी अवयव होंगे वो सारे के सारे अवयव ए क्रॉस बी में पहले से उपस्थित होंगे। अर्थात हम कह सकते हैं कि आर जो होता है ए क्रॉस बी का उपसमुच्चय होता है। ठीक है, क्योंकि उपसमुच्चय हम किसे कहते हैं? जिस समुच्चय के सारे अवयव किसी दूसरे समुच्चय में उपस्थित हों तो ऐसे समुच्चय को उस समुच्चय का उपसमुच्चय कहते हैं। ठीक है, हम लोग इससे व्यक्त करते हैं, ये निशान है इसका सबसेट का। ठीक है, अब ध्यान से देखिए, इसका मतलब हम एक बार एग्जांपल से समझा भी देते हैं। जैसे मान लिया एक मैंने Relation ले लिया, चलो एक Relation लेके समझा देते हैं। जैसे मैंने ले लिया ए कामा बी एक Relation है where B is divisible by A. Okay, मतलब एक Relation है ए कामा बी जहां पर बी जो है वो ए से विभाज्य है, ए से कट जाता है। बी एक ऐसी संख्या है जो ए से कट जाती है। ठीक है, तो इस Relation में क्या क्या आ सकता है भाई बताओ, क्या क्या आ सकता है इस Relation में? तो ध्यान से देखिएगा, ऐसी संख्याएं लो जो कट जाए, मतलब बी जो है वो ए से कटनी चाहिए। चार एक से कटेगा, कटेगा, एक से तो सब कट जाते हैं, तो ये वाला हम ले सकते हैं। छह एक से कटेगा, कटेगा ना, तो हम एक कमा छः भी ले सकते हैं। चार दो से कटेगा, कटेगा, तो हम क्या ले सकते हैं, दो कामा चार भी ले सकते हैं। अगर हम यहां पर बात करें छः दो से कटेगा, ये भी ले लिया। चार तीन से कटेगा, नहीं कटेगा, तो इसको हम नहीं लेंगे। ठीक है, छः तीन से कटेगा, तीन का छः भी लेंगे। तो ये एक हमने Relation तैयार कर लिया। ठीक है, एक Relation है। ये Relation अब देखिए, इस Relation के जितने भी अवयव हों वो सारे के सारे अवयव ए क्रॉस बी में उपस्थित हैं कि नहीं पहले से। इसका मतलब है आर जो हुआ वो ए क्रॉस बी का सबसेट है या नहीं है, है ना, सबसेट है। तो इसका मतलब है कि Relation हमेशा ए क्रॉस बी का सबसेट होता है। अच्छा, किसी भी कार्टेशियन प्रोडक्ट से कितने सबसेट बनाए जा सकते हैं?
सबसेट मतलब सॉरी सबसेट नहीं, कितने Relation बनाए जा सकते हैं, इसका भी एक फॉर्मूला होता है कि Relation के Relation की संख्या कितनी हो सकती है, नंबर ऑफ रिलेशंस कितने बनाए जा सकते हैं अगर कार्टेशियन प्रोडक्ट में ये सारे के सारे अवयव उपस्थित हो। ठीक है, एक ही संबंध नहीं बनाया जा सकता, इस, इस, इस प्रकार के बहुत सारे संबंध बनाए जा सकते हैं। ऐसा भी बनाया जा सकता है, एक Relation हमने ये कह दिया, एक Relation ये भी हमने कह दिया कि a comma b where a is divisible by a b, तो ए बी से डिविजिबल होगा तो ऐसा ऐसा अवयव इसमें होगा ही नहीं। एक चार से कटेगा क्या, एक छः से कटेगा क्या, दो चार से कटेगा क्या, दो छः से कटेगा क्या, कोई नहीं होगा। तो ऐसे Relation को हम लोग क्या बोलते हैं, एम्प्टी Relation. मैंने बताया था शुरुआत में जब Relation पढ़ाए थे, Relation के टाइप बताते, ठीक है। तो ऐसा एम्प्टी Relation बन जाएगा। तो ये दो Relation बन गए इसी से, और बहुत सारे Relation बनाए जा सकते हैं। कितने Relation बनाए जा सकते हैं इसको हम कैसे निकालते हैं पहले ये जानें, ठीक है। नंबर ऑफ रिलेशंस के लिए एक फॉर्मूला होता है, number of relation, number of relation, number of relation के लिए फॉर्मूला होता है, नंबर ऑफ Relation के लिए फॉर्मूला होता है टू की power number of A cross B, मतलब कार्टेशियन प्रोडक्ट। समझिए इसका अर्थ क्या है, इसको नोट भी कर लेना अभी। नंबर ऑफ Relation मतलब हम इस कार्टेशियन प्रोडक्ट से कितने Relation तैयार कर सकते हैं, तो फार्मूला हमारे पास है दो की power number of A cross B, मतलब ए क्रॉस बी में जितने भी अवयव होंगे एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसका मतलब number of A cross B का मतलब है छः, तो दो की पावर छः, दो की पावर छः कितना हो जाएगा भाई बताओ, दो की पावर सिक्स कितना हो जाएगा, सिक्सटी फोर ना। तो इस कार्टेशियन प्रोडक्ट से हम कितने Relation तैयार कर सकते हैं, सिक्सटी फोर Relation तैयार कर सकते हैं, ठीक, समझ पा रहे हैं। ये फॉर्मूला है नंबर ऑफ Relation के लिए, ऑप्शन में आ जाता है अक्सर, ये पूछ देता है, कार्टेशियन प्रोडक्ट आपके सामने दे देगा और पूछ देगा बताइएगा इससे कितने नंबर ऑफ Relation बनाया जा सकता है, मतलब रिलेशनों की संख्या, संबंधों की संख्या बताइए। तो संबंधों की संख्या का सूत्र है दो की power number of Cartesian product, ठीक है, लिख लीजिए, ये फॉर्मूला नोट कर लीजिए संबंधों की संख्या का, ठीक है। इसके बाद में अब हम लोग समझेंगे कुछ बातें जो कि होंगी फंक्शन की। आप देखिएगा फंक्शन क्या होता है, तो समझिए फंक्शन एक प्रकार से Relation ही होता है।
लेकिन एक स्पेशल प्रकार का Relation होता है। देखिएगा ये जो है ये भी एक Relation है, ठीक। ऐसे बहुत सारे Relation बन सकते हैं। हमने बताया चौंसठ Relation बनेंगे, इससे बन जाएगा ना, चौंसठ Relation बनेंगे। अगर छह संख्याएं हैं इसके भीतर तो दो की पावर छः कर दीजिए। अगर पांच होते number of A cross B तो दो की पावर पाँच, बत्तीस Relation बन जाते हैं, ठीक है, समझ पा रहे हैं। ऐसे हम Relation तो निकाल ही लेंगे कितने बन सकते हैं। अब जो हम फंक्शन की अगर बात करें तो फंक्शन क्या है? फंक्शन एक प्रकार का स्पेशल टाइप का Relation ही होता है। उसमें स्पेशल क्या होता है ये समझना है। फंक्शन Relation ही है लेकिन वो स्पेशल है कुछ। क्या स्पेशल है इसमें ये देख लेते हैं। इसको हम मिटा दें या नोट करो, कुछ कुछ नोट करना है क्या इसमें? कुछ भी नहीं नोट करना है, चलो हम मिटा देते हैं, ठीक है, इसको मिटा देते हैं। अब हम बात करेंगे फंक्शन की। मैंने बोला फंक्शन क्या है, फंक्शन क्या है मतलब फलन क्या है। तो फलन जो है इंग्लिश में लिख दें, it is a special type of relation where, जहां जहां क्या होता है, हम कह सकते हैं जहां को डोमेन, सॉरी डोमेन की बात करें, वेयर डोमेन, देखो डोमेन दोबारा, domain is not repeated,
हाँ, रिपीट नहीं होगा।
domain कभी रिपीट नहीं होगा। डोमेन होता क्या है मैंने बताया था शुरुआत में, क्या होता है, इनके जो ये जो Relation में पहले वाले वर्ण होते हैं ना, ये वाले, इन्हें हम डोमेन कहते हैं और इनको हम लोग कोडोमेन कहते हैं, ठीक है। इन्हें हम डोमेन कहते हैं और इधर वालों को डोमेन कोडोमेन कहते हैं। मैंने बोला मैंने बोला एक ऐसा Relation, एक ऐसा Relation, function क्या है, है Relation ही, लेकिन एक ऐसा Relation जिसमें डोमेन रिपीट नहीं होना चाहिए। जैसे अगर हम इस वाले Relation की बात करें तो इस वाले Relation में हम ध्यान से देखें तो वन एक डोमेन है और फिर वन आ गया, ये वन रिपीट हो गया, ये नहीं होना चाहिए। टू रिपीट हो गया, तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये जो Relation है ये फंक्शन नहीं हो सकता। फंक्शन होते Relation ही है, लेकिन ऐसे Relation होते हैं जिनमें डोमेन रिपीट नहीं होता है। जैसे अगर हम बात करें उसी कार्टेशियन प्रोडक्ट से कुछ एक ऐसा Relation तैयार कर देते हैं, मान लिया हमने वन कामा फोर ले लिया, टू कामा फोर ले लिया एंड थ्री कामा सिक्स ले लिया। हमने कहा ये एक Relation है। तो अगर ये Relation है तो इसमें हम देख रहे हैं डोमेन वन है, टू है, थ्री है, कहीं पर डोमेन रिपीट नहीं हुआ, कोई भी डोमेन रिपीट हुआ नहीं हुआ, तो इसका मतलब है ये फंक्शन हो सकता है, ये फंक्शन होगा, हो सकता है क्या, ये होगा, ठीक है। ये Relation तो है ही, Relation के साथ साथ में फंक्शन भी है, ठीक है। तो हम ये समझ लें कि फंक्शन क्या है। फंक्शन एक प्रकार का Relation ही होता है, लेकिन एक ऐसा Relation होता है जिसमें डोमेन कभी भी रिपीट नहीं होता है, ठीक है।
नहीं होते।
अब जरा ध्यान से देखिए, इसको हम मिटा रहे हैं, यहां पर यह फंक्शन हो सकता है तो इसे हम एफ लिख देते हैं, ठीक है, एफ। इसमें हम क्या करते हैं, फंक्शन को अच्छे से समझने के लिए एक एरो डायग्राम का इस्तेमाल करते हैं, हम लोग करेंगे, ठीक है। इसमें इसको हम डोमेन कहते हैं, इसमें सारे अवयव वो लिखते हैं जो डोमेन में होते हैं, और इधर साइड में कोडोमेन, ठीक है। इसमें अगर हम इस फंक्शन की बात करें तो इसमें डोमेन कौन कौन सा है, वन है, टू है, थ्री है, इसमें कोडोमेन है फोर एंड सिक्स, ठीक। ध्यान से देखिएगा, वन किससे रिलेटेड है, फोर से, ठीक है। टू किससे रिलेटेड है, फोर से, थ्री किससे रिलेटेड है। यहां पर देखिएगा कोडोमेन रिपीट हुआ है, कोडोमेन रिपीट हो या ना हो उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, केवल डोमेन नहीं रिपीट होना चाहिए। कोडोमेन रिपीट हो रहा कोई दिक्कत नहीं है, फंक्शन होगा वो, लेकिन डोमेन नहीं रिपीट होना चाहिए, ये नहीं रिपीट होना चाहिए। मतलब इसको अगर याद रखना है तुम्हें तो हम ये कह सकते हैं कि कोई दो इंसान एक ही जगह पर जा सकते हैं कि नहीं, एक ए है एक बी है, और एक बिंदु यहां पर है, मान लिया कानपुर, ठीक है, यहां पर दोनों को पहुंचना है तो ए यहां जा सकता है, साथ ही साथ में दोनों पहुंच सकते हैं कि नहीं पहुंच सकते? पहुंच सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम कहें ए है और इधर कानपुर है, इधर लखनऊ है, क्या ए दोनों जगह पहुंच जाएगा एक ही समय पर? नहीं पहुंच सकता ना, मतलब ए दोनों जगह नहीं पहुंच पाएगा, ए दोनों जगह नहीं पहुंच सकता, लेकिन दो लोग तो एक जगह पहुंच सकते हैं। इसका मतलब है दो लोग एक जगह पहुंच सकते हैं, लेकिन आपको कभी ऐसा दिखे, कभी ऐसा दिखे जैसे वन टू थ्री ले लिया, फोर सिक्स ले लिया, और इस तरह से दिख जाए कभी इस तरह से, अब देख रहे हैं कि एक को हमने चार पे पास भी पहुंचा दिया, छह के पास भी पहुंचा दिया, ऐसा हो ही नहीं सकता। एक दो जगह कैसे पहुंच जाएगा?
एक जगह।
ठीक है, दो लोग एक जगह पहुंच सकते हैं लेकिन एक लोग दो जगह नहीं पहुंच सकते। ये कंडीशन फंक्शन की नहीं है, समझ पा रहे हैं?
हाँ, समझ गए।
फंक्शन में कभी भी कोई भी एलिमेंट दो लोगों से कनेक्टेड नहीं होगा, ठीक है। इधर के दो लोग एक से कनेक्टेड हो सकते हैं, लेकिन इधर का सिंगल उधर से दो लोगों से कनेक्टेड नहीं हो सकता, ठीक। मतलब हमने ये कहा कि डोमेन कभी भी रिपीट नहीं होगा, लेकिन को डोमेन रिपीट हो सकता है, को डोमेन रिपीट हो सकता है, ठीक। समझ पा रहे हैं ना ये बात, समझ पा रहे हैं? ठीक है। अब समझिएगा एक और बात, एक और बात, जो टर्म्स हम लोग इस्तेमाल करेंगे उस सारे टर्म्स को समझना है। इसको हम लोग डोमेन बोल रहे हैं, इसको कोडोमेन बोल रहे हैं। मान लिया कि इसमें और सारे एलिमेंट रखे होते हैं, फोर है, सिक्स है, थ्री भी है, ठीक है। तो क्या ये अभी फंक्शन है? है, फंक्शन अब भी है।
फंक्शन वही बने।
फंक्शन की केवल एक कंडीशन है कि डोमेन रिपीट नहीं होना चाहिए और सारे डोमेन का कोई ना कोई इमेज होना चाहिए।
हाँ,
ऐसा नहीं है कि ये तीन को छोड़ दो, तीन का है नहीं कोई, ऐसा होना चाहिए, ठीक है, सबका होना भी चाहिए। तो अब ध्यान से देखिएगा, इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं? डोमेन। डोमेन को हम लोग बोलते हैं प्री इमेज। क्या बोलते हैं?
Pre image.
Pre image बोले या फिर डोमेन बोले, बात एक ही है। प्री इमेज बोले या फिर डोमेन बोले, हिंदी में क्या बोलते हैं इसे?
प्रांत।
नहीं, प्रांत नहीं, हाँ प्रांत ही बोलते हैं, प्रांत बोलते हैं, ठीक है। इसको हम लोग प्रांत बोलते हैं और इसको हम लोग सहप्रांत बोलते हैं ना, सहप्रांत बोलते हैं, ठीक है। प्री इमेज बोलते हैं। ये क्या है? ये होती है इमेज। ये क्या है? इमेज, इमेज, ठीक है। वन की इमेज क्या है? फोर। टू की इमेज क्या है? फोर। थ्री की इमेज क्या है? सिक्स। मतलब डोमेन की दो डोमेन की एक इमेज हो सकती है, लेकिन एक डोमेन की दो इमेज नहीं हो सकती। बात क्लियर है? एक डोमेन की दो इमेज नहीं बन सकती, लेकिन दो डोमेन की एक इमेज हो सकती है। बात क्लियर है? हम्म। और ध्यान से देखिएगा, अगर हम इमेज, जो इमेजेस हैं, ये थ्री किसी की इमेज नहीं है, थ्री किसी की इमेज नहीं है, जो इमेज हैं इन इमेज का कोई सेट ले लें, ये इमेज का कोई सेट ले लें, मतलब इमेज में कौन कौन आ रहा है? फोर आ रहा है, सिक्स आ रहा है, तो ये फोर और सिक्स ये इमेज का सेट है, ठीक है। तो ये जो इमेज का सेट होता है इसको हम लोग रेंज बोलते हैं।
परिसर बोलते हैं ना, परिसर हिंदी में बोलते हैं परिसर। रेंज क्या है? जो कनेक्टेड हैं, जो छूटे हैं उनको नहीं। अच्छा, ये अगर हम कोडोमेन को बोलें तो कोडोमेन क्या है? कोडोमेन होगा हमारा फोर थ्री सिक्स, ये कोडोमेन है पूरा। डोमेन क्या है? तो डोमेन हमारा है one two three, domain है ये, ठीक है, ये डोमेन है, ये कोडोमेन है।
One two three
रेंज क्या है? Range four six.
four six
Range में कोडोमेन के केवल वही वाले एलिमेंट्स लिए जाएंगे जो किसी ना किसी ना किसी की इमेज हैं, जो इमेज हैं ही नहीं उनको हम रेंज में शामिल नहीं करेंगे।
तुम्हारा फर्स्ट
बात क्लियर है? इससे ये बात सिद्ध होगी कि जो रेंज होगी, जो रेंज होगी वो कोडोमेन के ही सारे अवयव रेंज में उपस्थित होंगे, अर्थात जो रेंज होगी वो कोडोमेन की का सबसेट होता है। कोडोमेन का सबसेट हुआ क्योंकि इसके सारे अवयव कोडोमेन में तो मिल ही जाएंगे।
समुच्चय है,
क्या कोडोमेन के सारे अवयव रेंज में मिलेंगे? जरूरी नहीं है, तीन नहीं मिल रहा है इसमें, तो इसके सारे इसमें नहीं मिल रहे हैं, तो अर्थात हम ये नहीं कह सकते कि जो डोमेन है वो रेंज का सबसेट हो जाएगा, ऐसा नहीं कह सकते।
कोई जरूरी नहीं।
लेकिन रेंज हमेशा कोडोमेन का सबसेट होगा, उपसमुच्चय होगा, ठीक है। तो हम यहां पर लिखें कि रेंज जो होता है, रेंज हमेशा सबसेट होता है किसका? कोडोमेन का, ठीक है। रेंज कोडोमेन का सबसेट होता है, मतलब परिसर जो है वह सहप्रांत का उपसमुच्चय होता है। और कभी कभी रेंज कोडोमेन के बराबर भी हो सकती है। रेंज कोडोमेन के बराबर कब होगी? जब सारे एलिमेंट्स कनेक्टेड हो जाएंगे तब हो जाएगी। इस स्थिति में हम कहें कि भैया इसका कोडोमेन क्या है? फोर थ्री सिक्स, इसका रेंज क्या है? फोर थ्री सिक्स, सारे कनेक्टेड हैं तो सबको रेंज में भी शामिल करेंगे। तो इस सिचुएशन में रेंज और कोडोमेन,
थ्री से दूसरा कनेक्ट हो गया, तीन तो मिला उनका,
अच्छा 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 अच्छा, ये तो हम तो फंक्शन ही खत्म कर दिए हैं,
फंक्शन है वो नष्ट कर दियो।
सॉरी, इसको और कोई दे देते हैं यार, और कोई दे दे, चलो फोर कर लिया, ठीक, अब खुश, अब खुश, ठीक है, ठीक है। तो इस इस सिचुएशन में हम कहेंगे कि तीनों इसमें भी होंगे, मतलब सहप्रांत में भी होंगे फोर थ्री सिक्स और हमारे रेंज में भी होंगे फोर थ्री सिक्स। तो ऐसी सिचुएशन में रेंज और कोडोमेन इक्वल होंगे, ठीक है। तो रेंज और कोडोमेन इक्वल होंगे, एक ये भी कंडीशन है। हो सकता है कि रेंज कोडोमेन से छोटी हो, छोटी हो मतलब सबसेट होगी उसकी, उपसमुच्चय होगा उसका, ठीक है, ये बात क्लियर है। तो अभी तक हम लोग ये जान चुके हैं फंक्शन क्या है, फलन क्या है। फलन एक प्रकार का संबंध होता है, लेकिन एक ऐसा संबंध होता है जिसमें जो को डोमेन, क्या बोलते हैं इसको, डोमेन को प्रांत, जिसमें प्रांत कभी भी रिपीट नहीं होता है। ठीक है, प्रांत कभी भी रिपीट नहीं होता है। जो प्रांत वाला पोर्शन होता है उसके अवयवों को हम प्री इमेज भी बोलते हैं। ठीक है, हिंदी में क्या बोलते हैं मैं नहीं जानता भाई। ठीक है, पी, अच्छा पी इमेज लिख दिया है, प्री इमेज। ठीक है, प्री इमेज बोलते हैं। सह प्रांत को हम लोग कोडोमेन बोल रहे हैं। ठीक है, और और रेंज में कौन से अवयव आते हैं? जो जो कनेक्टेड होते हैं डोमेन से। ठीक है, वही रेंज के भीतर आएंगे, उसके अलावा नहीं आएंगे। बात क्लियर है? ये जो कोडोमेन में सारे अवयव हैं इनको हम इमेज बोलते हैं, लेकिन इमेज उनको बोलेंगे जो कनेक्टेड होंगे। जैसे चार इमेज है, किसका इमेज है? वन का भी है, टू का भी है। थ्री इमेज है फोर का, सिक्स किसका इमेज है? थ्री का। ठीक है, तो ये इमेज बोले जाते हैं। बात क्लियर है इतनी? इसमें कुछ नोट करने वाला हो तो नोट कर लो, और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। Types of function पढ़ेंगे हम लोग। ठीक है, फंक्शन के प्रकार, जिससे Relation के प्रकार हम लोगों ने पढ़े थे उसी प्रकार फंक्शन के प्रकार पढ़ेंगे।
भाई प्री प्री इमेज के शायद वो कहते हैं वास्तविक प्री इमेज।
तो इसको मिटा देते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे Types of function. ठीक है, जैसे हम लोगों ने Relation में पढ़ा था, relation, टाइप्स ऑफ Relation, वहाँ पे हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था? टाइप्स ऑफ Relation में कौन कौन से Relation हम लोगों ने पढ़े पता है? कौन कौन से Relation पढ़े? एम्प्टी Relation पढ़ा था, यूनिवर्सल Relation पढ़ा था, उसके बाद में ये तीन टाइप्स पढ़े थे, कौन कौन से? रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव। ठीक है, इसके बारे में बात किया। अब हम लोग पढ़ेंगे types of function. Basic class है, इसको समझते रहना थोड़ा, पूरी आगे क्लास समझे समझने में आएगी अगर ये समझ गए। Types of function, okay, types of function देखिएगा। फर्स्ट टाइप कौन सा होता है? One one function. One one function, इसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं अभी? हाँ, एकैकी फलन,
एक है कि
एकैकी
एक है कि
फलन।
इंजेक्टिव भाई
ओके, इसी को हम लोग इंजेक्टिव भी बोलते हैं,
एग्जैक्टिव
इंजेक्टिव, इंजेक्टिव। ठीक है, वन वन फंक्शन को ही इंजेक्टिव बोलते हैं। ठीक है, ज्यादातर हम लोग यही वर्ड इस्तेमाल करेंगे, वन वन फंक्शन। इंजेक्टिव कभी कभी निकल जाए तो समझ लेना, इंजेक्टिव भी इसे बोला जाता है। बात इधर समझिए, ठीक है, मैंने क्या बोला? वन वन फंक्शन होता क्या है अब ये समझ ले। एक ऐसा फंक्शन, एक ऐसा फंक्शन, ये हमारा जैसे डोमेन है, ये हमारा कोडोमेन है। क्या बार बार डो डो लिखते हो, कोडोमेन है, ठीक है। इसमें कुछ एलिमेंट्स हैं, मान लिया one two three four five, यहाँ पर कुछ है A B C D E F, ठीक है, इतने। अगर हम देखें डोमेन जो हमारी प्री इमेज है, प्रत्येक प्री इमेज की केवल और केवल एक इमेज बन रही हो, केवल और केवल एक इमेज बन रही हो, और वो भी यूनिक हो। यूनिक होने का मतलब ऐसे भी हो सकता है, यहां पर देखिएगा वन की एक इमेज है ए, और यहां पर हमने देखा थ्री की एक इमेज है ए, तो वन की यूनिक इमेज ए नहीं रह गई अब, क्योंकि वन की इमेज ए है तो ए थ्री की भी है, तो ऐसी स्थिति में हम ये नहीं कह सकते कि यूनिक इमेज है किसी की। जो बी है वो यूनिक इमेज है, केवल दो की है और किसी की है नहीं, ठीक है। तो यूनिक इमेज होनी चाहिए, मैंने ये बोला, जैसे इसको हम इधर मिला सकते हैं, ठीक। अब देख रहे हैं हर डोमेन का हर एलिमेंट कोडोमेन के अलग अलग एलिमेंट से जुड़ा हुआ है, सबका अलग अलग Relation है, किसी का एक से कनेक्टेड नहीं है, ठीक है, सबका अलग अलग Relation है, सबका अलग अलग अगर संबंध है, तो ऐसे फंक्शन को हम लोग बोलेंगे वन वन फंक्शन, जिसका केवल और केवल वन इमेज होना चाहिए। वन इमेज तो सबकी होगी, जैसे अगर हम फाइव की बात करें इमेज ई है, लेकिन ई और किसी की नहीं होनी चाहिए, क्योंकि फंक्शन तो ये भी हो सकता है ना, फंक्शन के लिए कंडीशन तो ये है one two three four A B C D, ठीक है। हमने कह दिया ये इससे कनेक्टेड है, ये इससे कनेक्टेड है, ये इससे कनेक्टेड है, ये भी इससे कनेक्टेड है।
हाँ जी, ए, चार हो सकती है।
हाँ
चार हो यानी ऐसे
हाँ, जितनी हो सकती हैं सब हो सकती हैं, ठीक है। तो ये भी तो फंक्शन है, ये भी तो फंक्शन है। चार लोग किसी एक स्थान पर नहीं जा सकते क्या? जा सकते हैं ना।
दे सकत
तो इसका मतलब है कि ये ये फंक्शन तो है, लेकिन ये फंक्शन वन वन नहीं है, क्योंकि इन सबकी इमेज ए है।
हाँ
एक की इमेज ए है, दो की भी ए है, तीन की भी ए है, चार की भी ए है, अर्थात किसी की भी यूनिक इमेज नहीं है, किसी की अलग अलग इमेज नहीं है। अगर अलग अलग इमेज प्राप्त होती है हर डोमेन की, तो हम ऐसे Relation को क्या बोलते हैं? वन वन फंक्शन। ऐसे फंक्शन को हम लोग वन वन फंक्शन कहेंगे। वन वन फंक्शन मतलब कोई भी डोमेन का कोई भी एलिमेंट कोडोमेन के केवल और केवल सिंगल एलिमेंट से जुड़ा हो और वो एलिमेंट और किसी से फिर ना जुड़ा हो, ठीक है, सबसे अलग Relation हो, तो ऐसे Relation को, सॉरी ऐसे फंक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे?
One one function.
One one function. बात क्लियर है ना? ये वाली बात बात क्लियर है? तो ये वन वन फंक्शन है, ये वन वन फंक्शन, ठीक है। अच्छा, वन वन फंक्शन की एक खासियत होगी, खासियत क्या होगी? खासियत बता तो दी, यही तो खासियत है कि मतलब दूसरे से वो नहीं जोड़ सकता। वो इमेज अगर किसी एक की इमेज है तो वो इमेज किसी दूसरे की भी नहीं हो सकती, सिंगल एक व्यक्ति की होगी, ठीक है, कि इस पर हमारा अधिकार है केवल और किसी का नहीं। बी पर केवल दो का अधिकार है और किसी का नहीं, एफ पर केवल तीन का अधिकार है और किसी का नहीं, ठीक है। तो ऐसे फंक्शन को हम लोग वन वन फंक्शन बोलेंगे। बात क्लियर है? ये बात क्लियर है, समझ गए हैं? चलो अब सेकेंड टाइप देखते हैं फंक्शन का। सेकेंड टाइप फंक्शन का है मैनी वन फंक्शन। कौन सा? Many one function. इसे हम लोग हिंदी में बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं?
मैंने मतलब
बहु एकैक संबंध ना, बहु
एकक
एकक, बहु एकैकी, बहु एकैकी ऐसे कुछ बोलते हैं, ठीक है। बहु एकैकी, बहु एकैकी फलन, ठीक है। देखो वन वन का मतलब ही समझ में आ रहा है भाई, वन वन मतलब वन से वन ही कनेक्टेड होगा और किसी से नहीं। अब यहां पर बताया है मैनी वन, बहुत सारे लोग वन से कनेक्टेड होंगे, मैनी वन, मैनी वन, ठीक है।
बहु बहु एक बाकी
मतलब ये हुआ, मतलब ये हुआ, ध्यान से देखिएगा, मतलब ये हुआ कि अगर ये हमारा डोमेन है और ये हमारा कोडोमेन है, ठीक है, यहाँ पर one two three four five six है, यहाँ पर ए बी सी है, ठीक है। वन बी से कनेक्टेड है, टू ए से कनेक्टेड है, थ्री की इमेज सी है, फोर की इमेज ए है, फाइव की इमेज बी है और सिक्स की इमेज सी है। जरूरी नहीं, इससे भी हो सकती है, किसी से भी हो, ठीक है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं एक चीज कि इधर के कई लोग एक से कनेक्टेड हो जा रहे हैं, ठीक है, मैनी वन, ठीक है, बहु एक एक ही, इधर बहुत उधर अकेला, ठीक है। तो बहुत से लोग जब अकेले से जुड़े हों जाके, तो ऐसे फंक्शन को हम लोग बोलेंगे मैनी वन फंक्शन, बहु एक एक ही फलन। बात क्लियर है ना? कोई समझने में प्रॉब्लम है क्या इसमें? कोई दिक्कत नहीं है, नाम से ही पता चल रहा है मैनी वन फंक्शन मतलब बहुत से लोग एक से जुड़ेंगे जाके, ठीक है। इधर डोमेन, यहाँ पर वन वन फंक्शन की बात क्या है कि सिंगल सिंगल Relation होना चाहिए, यहाँ पर सिंगल वाला नहीं है, अगर सिंगल होंगे तो फिर वन वन हो जाएंगे, ठीक है। किसी एक का भी Relation, जैसे हम ये नहीं कह रहे कि सबका डबल होना चाहिए, सबका ट्रिपल होना चाहिए, ऐसा भी हो सकता है। जैसे ये डोमेन, ये अपना कोडोमेन, अरे ऐसे लिख देते हैं कोडोमेन, ठीक है। यहाँ पर one two three four five, यहाँ पर ए बी, हो सकता है ये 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 सब उससे कनेक्ट हो जाए, बी से कोई कनेक्ट ही ना हो, या फिर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ऐसे रिलेशन को हम लोग क्या बोल रहे हैं, मैनी वन, ठीक है, मैनी वन रिलेशन, ठीक। बात क्लियर, बात क्लियर है। तो वन वन फंक्शन में कोई प्रॉब्लम है, पहचान तो जाएंगे ना वन वन फंक्शन क्या है, तुरंत देख के बता देंगे। मैनी वन फंक्शन क्या है समझ जाएंगे तुरंत। बहुत लोगों से अगर कनेक्टेड है कोई भी इमेज तो वो फिर मैनी वन फंक्शन होगी। बात क्लियर है। इसको नोट करना है, नोट करना है, नोट करो। इसके बाद में हम लोग चलेंगे अगला फंक्शन पढ़ेंगे, थर्ड फंक्शन जो होगा ऑन्टो सर्जेक्टिव फंक्शन जिसे बोलते हैं, ठीक है। तो जल्दी से इसे नोट करिए। तो चलो अब देखो आगे, मतलब तीसरा टाइप फंक्शन का, थर्ड टाइप। एक हम लोग पढ़ चुके हैं वन वन फंक्शन, जिसमें हर डोमेन का एक यूनिक इमेज प्राप्त होती है, ठीक है। दूसरा पढ़ा मैनी वन, मतलब कई सारे डोमेन की केवल एक इमेज हो सकती है, ठीक है।
ऐसा अंग्रेजी का कहते
मैनी वन को मैनी वन तो बोलते ही हैं,
नहीं नहीं नहीं, ये
इसको और कुछ नहीं कहते हैं, और मैंने तो नहीं पढ़ा कि मैनी वन को और कुछ भी बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद में है एक तीसरा टाइप जिसे हम लोग बोलते हैं onto function, onto function,
function
okay. इसे सर्जेक्टिव फंक्शन भी बोला जाता है,
आच्छादक।
सर्जेक्टिव हिंदी में बोलें तो इसे आच्छादी या आच्छादक बोलते हैं, आच्छादक,
और अगले बेसिक का
आच्छादक फलन,
बेसिक में मजा आता है।
ओके। ये है ऑन्टो फंक्शन या फिर सब्जेक्टिव, इसी को बोलते हैं आच्छादी फलन, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए ये होता क्या है, ये होता क्या है, हम्म ये होता क्या है। देखिए जैसे एक डोमेन है हमारा,
आच्छादक।
डोमेन, और ये है हमारा कोडोमेन, ठीक। डोमेन कोडोमेन, डोमेन में one two three four five six, codomain में A B C D ठीक, क्या दिक्कत है। वन की इमेज है ए, ठीक है, टू की इमेज है सी, थ्री की इमेज है बी, फोर की इमेज है डी, फाइव की इमेज है ए, और सॉरी सिक्स की कर दी है, कोई दिक्कत नहीं है, और इसकी भी कर दी हमने, फाइव की इमेज भी ए बना दिया, ठीक, इस तरह से। अब हमें ये देखना है ये ऑन्टो है या नहीं है। तो ऑन्टो का मतलब आप समझिए, ऑन्टो का मतलब आच्छादी, आच्छादी का मतलब डोमेन में कोई भी अवयव छूटा नहीं रह जाना चाहिए, सारे अवयव किसी ना किसी की इमेज होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि यहां पर मान लिया ई भी हो और यहां पर ई छूट गया, फंक्शन तो होगा ये, ये डोमेन के सारे अवयव कनेक्ट हो जाने चाहिए, इसके तो होते ही हैं, लेकिन इसमें भी कोई छूटना नहीं चाहिए।
कहना चाहिए भाई।
अगर इसमें कोई छूटा नहीं है तो हम कहेंगे कि ये आच्छादक है, मतलब ये ऑन्टो फंक्शन है। अगर ये छूट गया, मतलब अगर ई यहाँ पर बना रहता और वो किसी से कनेक्टेड नहीं है, तो ऐसी सिचुएशन में हम कहते हैं ये ऑन्टो नहीं है। लेकिन अब ये ऑन्टो है क्योंकि कोडोमेन के सारे अवयव कनेक्ट हो चुके हैं, किसी न किसी की इमेज है।
अगर ई छूटा तो मेनू जाता है, अगर ई छूटा
हाँ हाँ, ई छूट जाता तो मैनी वन, मैनी वन अब भी है, मैनी वन तो अब भी है, मैनी वन भी है और ये ऑन्टो भी है।
ऑन टू भी है।
मैनी वन की कंडीशन है कि कई लोगों से कनेक्टेड है, मैनी वन है और ऑन्टो भी है, क्योंकि यहाँ पर बात क्लियर है ना, बात क्लियर है। तो ऑन्टो की कंडीशन क्या है कि कोडोमेन का कोई भी अवयव छूटना नहीं चाहिए, कोडोमेन के सारे के सारे एलिमेंट किसी न किसी की इमेज होनी चाहिए, ठीक है। और ऐसी सिचुएशन में हम कह सकते हैं कि इसमें कोडोमेन जब हम निकालेंगे, इस स्थिति में कोडोमेन बताइए क्या होगा, तो कोडोमेन है हमारा ए बी सी डी, और रेंज निकालिए जरा,
A B C D.
Range निकालेंगे तो A B C D,
बात
मतलब अगर रेंज और कोडोमेन दोनों इक्वल हो जाएं तो ऐसे सिचुएशन में समझ लेना कि वो ऑन्टो फंक्शन है, क्योंकि रेंज क्या होती है, रेंज में वो एलिमेंट्स लिए जाते हैं जो किसी न किसी की इमेज होते हैं, वो हमने लिए, ठीक है, ले लिए, और जो कोडोमेन देखा वो भी वही है, तो कोडोमेन और रेंज दोनों इक्वल आ रही हैं, तो ऐसी सिचुएशन में समझ लेना कि ये ऑन्टो फंक्शन है। बात क्लियर है? मतलब यहाँ पर कुछ छूटना नहीं चाहिए इसमें कोई भी। जैसे हम यहाँ पर इसे एग्जाम्पल लें, एक और लेके देखते हैं, एक और लेके देखते हैं। ये डोमेन है, ये कोडोमेन है, वन टू थ्री है, ये ए बी सी डी है, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, वन की इमेज डी हो गया, बी हो गया। अब ये बताइए क्या ऑन्टो फंक्शन है? ये ऑन्टो फंक्शन है क्या? ध्यान से देखिए, इसमें कोडोमेन का एक एलिमेंट छूट गया, ये किसी का इमेज नहीं है तो ये ऑन्टो नहीं है, लेकिन वन वन है, वन वन है, ये वन वन तो है, सबकी एक यूनिक इमेज है तो वन वन है, लेकिन ऑन्टो नहीं है, ठीक है।
हाँ हाँ वन
ऑन्टो के लिए कंडीशन है कि इसमें कोई छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। इसका मतलब है कि यहां पर अगर हम रेंज निकालेंगे तो रेंज निकलेगी ए बी डी, और जब कोडोमेन निकालेंगे तो कोडोमेन निकलेगा ए बी सी डी।
A B D
तो यहां पर हम देखेंगे कि डोमेन और रेंज बराबर नहीं है। अगर डोमेन और कोडोमेन दोनों बराबर आ जाते हैं, कोडोमेन और डोमेन दोनों बराबर होंगे, तो ऐसी सिचुएशन में वो ऑन्टो फंक्शन होगा। बात क्लियर है ना? अब बात क्लियर है? अच्छा, तो अब एक और देख लेते हैं जिसे हम बोलते हैं बाइजेक्टिव फंक्शन। बाइजेक्टिव, बाइजेक्टिव को हिंदी में क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, और शायद हिंदी में हिंदी में वो लिया भी नहीं जाता है, हिंदी में शायद कहीं पर लिखा भी नहीं है मेरे ख्याल से।
आच्छादी बाजी बाजी एक एक अच्छा एक एक ही अच्छा बाजी एक एक ही अच्छा दी।
एकाएकी हो चुका है। अच्छा, एकाएकी, अच्छा, बाइजेक्टिव को एकाएकी अच्छा दी कहते हैं, हाँ ओके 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 ठीक है। तो फोर्थ टाइप है, ध्यान से देखिएगा, फोर्थ टाइप है बाइजेक्टिव। बाइजेक्टिव का मतलब है एकाएकी आच्छादी, एकाएकी आच्छादी,
बाजी फंक्शन कई प्रकार के होते टोटल टोटल कई प्रकार के होते
ठीक है। मेन तो यही तीन थे, ये दोनों को मिला करके बना दिया गया है। एक ऐसा फंक्शन जो एकाएकी भी हो और आच्छादी भी हो, ऐसे फंक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं?
एवं अच्छे दिए वो एक एक ही अच्छा दी।
एकाएकी आच्छादी बोलते हैं। ओके, एकाएकी भी हो और आच्छादी भी हो। जैसे जैसे यहां पर ये तो मैनी वन है और आच्छादी है, मैनी वन है और मतलब ये अरे ऑन्टो है, ठीक है, मैनी वन ऑन्टो ये दोनों हैं। यहां पर क्या है, यहां पर तो केवल वन वन है लेकिन ऑन्टो नहीं है। अगर यहां पर सी ना होता तो ये वन वन भी है, ऑन्टो भी है। अब ये इसे हम बोलेंगे बाइजेक्टिव है, ये एक एक ही भी है आच्छादी भी है, तो एक एक ही आच्छादी इसे बोलेंगे। समझ पा रहे हैं? एक एक ही भी कंडीशन फॉलो हो रही है, आच्छादी की भी कंडीशन फॉलो हो रही है, तो एक एक ही भी है, ये है कि नहीं है? एक एक ही है, आच्छादी भी है क्योंकि इसका कोई एलिमेंट छूट भी नहीं रहा है अब, ठीक है, तो एकैकी भी हो आच्छादी भी हो, ऐसे फंक्शन को हम लोग बोलेंगे एकैकी आच्छादी अर्थात बाइजेक्टिव। ठीक, बाइजेक्टिव मतलब जिसमें दोनों हो, एकैकी भी हो और आच्छादी भी हो। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं, यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिखा देते हैं आपको। ये हमारा डोमेन हो गया मान लिया, और ये हमारा कोडोमेन हो गया। ठीक है, one two three four five A B C D E. एकैकी आच्छादी में number of elements in domain and number of elements in codomain equal होते हैं, मतलब जितने इसमें होंगे उतने उसमें होंगे। इसमें पाँच हैं तो इसमें पाँच ही होंगे, क्योंकि एक एक ही भी उनको होना है तो सबका अलग अलग होना चाहिए। जैसे ए का बी से हो गया, इसका इधर हो गया, इधर हो गया, इधर हो गया, इधर हो गया, तो सबका अलग अलग है, सबके अलग अलग इमेज है, और इसमें कोई छूटा भी नहीं है। ठीक है, सारे हो भी गए हैं, तो एक एक ही भी है और आच्छादी भी हैं, तो ऐसे को हम लोग क्या बोलेंगे, एक एक ही आच्छादी अर्थात बाइजेक्टिव Relation. बात क्लियर, बात क्लियर। तो इसको नोट कर लीजिए, और इसके बाद में Relation की कहानी होती है खत्म। अब हम लोग देखेंगे एक दो एग्जाम्पल और उसके बाद में फिर क्लास खत्म करेंगे। तो एक बार फिर समझते हैं, one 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 function क्या होता है, जिसमें हर डोमेन के हर एलिमेंट की एक यूनिक इमेज मिले, सबकी अलग अलग इमेज मिले, तो उसे हम बोलते हैं many one sorry one one function. ठीक है, अगर दो तीन डोमेन की मिला करके कोई एक ही इमेज मिलती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, मैनी वन बोलते हैं। ठीक है, अगर कोडोमेन का कोई भी एलिमेंट छूटता नहीं है, कोडोमेन का कोई भी एलिमेंट छूटता नहीं है, अर्थात उसकी रेंज और कोडोमेन सेम होता है, तो ऐसे को हम क्या बोलते हैं, ऐसे फंक्शन को ऑन्टो फंक्शन बोलते हैं। ठीक है, और बाइजेक्टिव किसे बोलते हैं, जो वन वन भी हो और ऑन्टो भी हो, तो उसको हम लोग बाइजेक्टिव बोलते हैं या फिर एक एक ही आच्छादी बोलते हैं। ठीक है, अब बहु एक एक ही आच्छादी समझ सकते हो, बहु एक एक ये कह सकते हो, ये बहु एक एक ही आच्छादी है ना, इसमें बहु एक एक ही भी है, ठीक है, आच्छादी भी है, तो इनसे हमें कोई लेना नहीं है। हमारे तीन मुख्य हैं वो हम लोग समझ चुके हैं। ठीक है, बाइजेक्टिव का कभी कभी नाम ले देता है बहु एक एक ही आच्छादी, तो समझ जाना एक एक ही आच्छादी मतलब दोनों इसमें कंडीशन हो। ठीक है, तो अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, एक्सरसाइज वन पॉइंट टू के एग्जाम्पल एक दो ले लेते हैं, जिससे आज तक जो पढ़ा अभी तक मतलब वो थोड़ा दिमाग में सेट हो जाए हमारे। ठीक है, सेट होना चाहिए। तो बुक दीजिए मुझे ज़रा, देखें
ये वाली बुक लो तुम।
और अब देखते हैं इसका एक एग्जाम्पल, ठीक है।
सातवां भाई सातवां।
एग्जाम्पल नंबर सेवन ले, एग्जाम्पल नंबर सेवन, ठीक है।
हाँ मान लीजिए कक्षा दस के से विद्यार्थी
एग्जाम्पल है सेवन नंबर का, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, इसको समझने का प्रयास करिए। मान लीजिए कि कक्षा x के सभी, अच्छा दस है ये, ठीक।
भाई यार दस।
मान लीजिए कि कक्षा दस के सभी पचास विद्यार्थियों का समुच्चय A है। A क्या है? पचास विद्यार्थियों का समुच्चय है जो कक्षा दस में पढ़ते हैं, ठीक है। मतलब A is the set of all the students, fifty students of tenth class.
हाँ
लिख दे इंग्लिश में क्या,
वन टू डबल फिफ्टी करके बस।
okay, one two three four five dot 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 fifty तक इसमें है। फिफ्टी वन नहीं है, फिफ्टी टू नहीं है, नहीं है ना, फिफ्टी तक है इसमें, ठीक। आगे क्या बोला है, मान लीजिए कि f जो फंक्शन है, function function A to N में है। मैंने बताया था भाई, सुनो, A to N function A to N मतलब डोमेन ए से रहेगा, कोडोमेन एन से। एन का मतलब समझते हो ना, नेचुरल नंबर्स, नेचुरल नंबर्स मतलब one two three four five six seven eight अनंत तक, सौ लाख दो लाख सब, ठीक है। तो फंक्शन है ए टू एन में, और यहाँ पर ध्यान से देखिए, एफ एक्स इक्वल विद्यार्थी एक्स का रोल नंबर द्वारा परिभाषित एक फलन है। एफ एक्स जो फंक्शन दिया गया है वो फंक्शन में जो Relation बताया गया बताया गया है विद्यार्थी विद्यार्थी एक्स का रोल नंबर। भाई इसमें तो हिंदी ही लिखा है तो वो तो हिंदी लिखना ही पड़ेगा। रोल नंबर द्वारा परिभाषित फलन है, ठीक है। एक्स एफ एक्स का मतलब है, एफ एक्स का मतलब है, मतलब जो फंक्शन होगा वो मतलब है एक्स का रोल नंबर। अगर वन का कहेंगे तो वन का रोल नंबर, यहाँ पर एक्स जगह पर टू रखेंगे तो टू का रोल नंबर, ठीक है। पचास विद्यार्थी हैं तो कितने रोल नंबर दिए जाएंगे? पचास विद्यार्थियों को पचास ही दिए जाएंगे, ज़्यादा तो दिए नहीं जा सकते। अब ध्यान से देखिए, इसको हम रे डायग्राम से समझें तो बहुत आसानी से हम लोग समझ सकते हैं। ध्यान से देखें कैसे। हमने क्या लिया, ये अपने डोमेन लिया। डोमेन मतलब ये ए है हमारा, ठीक। ए में क्या क्या होगा, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, फाइव होगा, सो ऑन फिफ्टी तक, ठीक। अच्छा, यहां पर एन है अपना, एन में क्या होगा, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, फाइव होगा, सो ऑन अनंत तक।
फिफ्टी। हाँ अनंत,
एन में तो अनंत तक होते हैं ना, अनंत तक होते हैं एन, कोई इसमें लिमिट क्या होती है, ठीक है।
नेचुरल नंबर अनंत। हाँ
तो ए है ये, एन है ये। अब जो बताया गया है ध्यान से देखिए, एफ एक्स विद्यार्थी एक्स का रोल नंबर, अगर हम इसको कोई रोल नंबर प्रोवाइड कराएं, इसको अगर हम कोई भी रोल नंबर प्रोवाइड कराएं तो कोई भी रोल नंबर दिलवा सकते हैं, पाँच दे दें, चार दे दें, दो दे दें, लेकिन दो एक एक व्यक्ति को दो रोल नंबर तो नहीं दिए जा सकते, एक ही दिया जाएगा। हमने मान लिया, सीधा सीधा मान लो तो ज़्यादा बेहतर है कि मैंने एक वाले को एक दे दिया, दो वाले को दो दे दिया रोल नंबर, तीन वाले को तीन दे दिया, चार वाले को चार दे दिया। क्या हम ऐसा कह सकते हैं पांच वाले को भी चार दे दें? ऐसा तो कर ही नहीं सकते, क्योंकि एक ही रोल नंबर दो लोगों का कैसे हो सकता है, हो ही नहीं सकता। इसका ना ऐसा तो हम कर ही नहीं सकते, पांच वाले को पांच देंगे या फिर और कोई दे दे। तो यहाँ पर ऐसे ही पचास वाले को हमने पचास दे दिया। क्या यहाँ पर पचास ही तक संख्याएं हैं? इसमें आगे भी है, इसमें कुछ संख्याएं छूट जाएंगी, इसमें नहीं छूटेंगे, इसमें तो सबको दे दिया है, सबका रिलेशन भी हो गया है, इसमें बहुत सारी संख्याएं छूट गई हैं। इसका मतलब ये आच्छादित तो रहा नहीं, ऑन्टो नहीं रहा ये, क्योंकि इसमें तो छूट जाएंगी ना, इसमें छूट जाएंगी, ये आच्छादी नहीं होगा, ऑन्टो नहीं होगा। लेकिन हर हर डोमेन के अवयव का एक यूनिक इमेज होगा, किसी को दो रोल नंबर नहीं दे सकते हम, या किसी दो को एक रोल नंबर नहीं दे सकते हम, सबका अलग अलग होगा ना, तो सबका अलग अलग होगा तो हम कह सकते हैं वन वन होगा, ये वन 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 होगा, बट ऑन्टो नहीं हो सकता। और जब वन वन होगा तो मैनी वन तो हो ही नहीं सकता, कहानी वहीं से खत्म है। वन वन हो गया तो मैनी वन कैसे हो सकता है? तो वन वन होगा बस, ना तो ये मैनी वन हो सकता है ना ही ये ऑन्टो हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे एलिमेंट्स में अभी छूटने वाले हैं फिफ्टी के आगे वाले। ठीक है, तो हम कह सकते हैं इसमें क्वेश्चन क्या दिया था, पहले वो पढ़ लो पूरा। द्वारा परिभाषित फलन है, सिद्ध कीजिए कि एफ एकैकी है किंतु आच्छादी नहीं है। तो ध्यान से देख लो, एफ एकैकी तो है, दिख रहा है, एफ आच्छादी नहीं है, ये भी हमें पता चल गया। आच्छादी क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें छूट रहे हैं। ठीक है, लिखेंगे कैसे, लिखेंगे कैसे, लिखना भी तो एक कला है ना, लिखेंगे कैसे, इसको लिखना भी है। ठीक है, लिखेंगे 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 हेयर, इंग्लिश में लिखें, इंग्लिश में लिख दें, इंग्लिश में लिख दें तो लोग हिंदी में ट्रांसलेट कर लोगे, पढ़े लिखे बच्चे हो, इंटर में पढ़ रहे हो, इंटर की इंग्लिश पढ़ रहे हो, क्या दिक्कत है, पढ़ लेंगे, सब पढ़ लेंगे, सब पढ़ लेंगे। ठीक है, तो लिखते हैं here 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 all the elements elements of domain, मतलब डोमेन के सभी अवयव, ठीक है, has
Not
unique image, ठीक है, मतलब ए के या डोमेन के सभी अवयवों का एक यूनिक इमेज है, मतलब अलग अलग सबका इमेज है, ठीक है, has unique image so that this function is this
one
function is one one
is one one function.
one one function. Okay, लिख दिया पहली बात, पहली बात लिख दी, वन वन है, ये एक एक ही है, हो गया कि मतलब डोमेन के या प्रांत के सभी अवयवों का एक यूनिक इमेज है या यूनिक संबंध है, मतलब अद्वितीय जिसे बोलते हैं हिंदी में ना, यूनिक को अद्वितीय है, मतलब दूसरा कोई नहीं है, अद्वितीय, ठीक है।
हाँ
तो this function is one one function, ठीक है। दूसरी बात, दूसरी बात यहां पर हम हमें ये दिखाना है कि ये आच्छादी नहीं है, ये ऑन्टो नहीं है। क्यों नहीं है, कैसे लिखेंगे? क्योंकि all the elements of codomain are not belongs to range. Range में सारे अवयव कोडोमेन के नहीं मिल रहे हैं।
पहले रेडियो लिखे पड़ेगा।
हाँ, क्या लिखना, क्या क्या लिखना है? रेंज और कोडोमेन जब दोनों बराबर होते हैं तभी तो होता है ना आच्छादी, अंटो तभी होता है ना जब रेंज और कोडोमेन दोनों सेम हो, मतलब रेंज के सारे अवयव कोडोमेन में होने चाहिए, कोडोमेन के सारे अवयव रेंज में होने चाहिए, तो ऐसी सिचुएशन में हम कहते हैं कि वो ऑन्टो है, ठीक है।
हाँ
लेकिन हम यहां पर देखेंगे कि रेंज में केवल पचास तक आएंगे, कोडोमेन में तो अनंत तक आएंगे, तो हम कहेंगे कि कोडोमेन के सारे एलिमेंट्स रेंज में नहीं मिलेंगे, पचासी तक तो मिलेंगे रेंज में, आगे कहाँ मिलेंगे, तो हम कह देंगे इसलिए ये आच्छादी नहीं है, ठीक है।
हाँ इंजेक्टिव।
तो लिखेंगे all the elements of codomain
वही अपना वाला
are not belongs to are not
की
belongs to range so that this function is not onto, ये फंक्शन not onto नहीं है, ठीक है। बात क्लियर है ना, समझ गए? हलवा है, कुछ भी नहीं है, बस समझना है, जवाब देना है, ठीक। इसको नोट कर रहा है क्या? अरे ये सॉल्व्ड है भाई, एग्जाम्पल है, बुक में है, ठीक है। तो आप बुक में बुक में कुछ ही किसी भी प्रकार से लिखा है, देखो बहुत अजीब प्रकार से लिखा होगा, आप लोग समझ लेना, ठीक है। आप पढ़ना चाहते हैं, मैं रे डायग्राम से सम, देखो रे डायग्राम से समझने में बड़ा आसान हो जाता है, ठीक है। तो इससे हम लोग समझा करेंगे हर बात को। उसमें केवल हिंदी में पता नहीं क्या क्या लिख दिया है, कोई बात नहीं। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, एट्थ एग्जाम्पल, और उसके बाद में क्लास ओवर करेंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं जल्दी से, और उसके बाद में होगी क्लास ओवर। क्वेश्चन नंबर है अपना एट, एग्जाम्पल नंबर एट, ठीक है। इसको मिटा देते हैं, example number eight, example number eight, समझिएगा जरा, समझिएगा। और यहां पर आपको एक और बात बताएंगे जो बड़ी इंपॉर्टेंट होगी, आज नहीं तो फिर कल, लेकिन बताएंगे। सिद्ध कीजिए कि सिद्ध कीजिए कि f x equal to x, एक फंक्शन दिया है, एग्जाम्पल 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 एट है ना, एग्जाम्पल एट। सिद्ध कीजिए कि f x equal to x, एक फंक्शन दिया है two x, okay, f x equal to x, function equal to x द्वारा प्रदत्त फलन एफ एन टू एन, जो फंक्शन है वो एन टू एन के लिए है, मतलब डोमेन भी एन को डोमेन भी एन, डोमेन भी एन को डोमेन भी एन। अब बराबरी का टक्कर हुआ ना, हाँ। किंतु ये बताना है एकेकी है किंतु आच्छादी नहीं है, फिर वही सिद्ध करना है कि ये एकेकी है किंतु आच्छादी नहीं है, ये हमको सिद्ध करना है, ठीक है। एकेकी है किंतु आच्छादी नहीं है। ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले डोमेन और अपना कोडोमेन, डोमेन कोडोमेन, ठीक है। यहां पर देखिए डोमेन में वन टू थ्री एन का है तो एन होंगे इसमें, N one two three four five dot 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 so on infinite तक, ठीक है। One two three four five six seven eight dot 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 ऐसे होगा, ठीक है। अब ध्यान से देखिए किससे कौन रिलेट कर रहा है। सबसे पहले फंक्शन लीजिए, function function f x equal है टू एक्स, ओके। अब जरा डोमेन का वन लिखिए, एफ वन, तो टू वन जा टू ही रहेगा, हाँ, मतलब वन का इमेज टू प्राप्त होगा, वन का इमेज टू प्राप्त होगा, ठीक है। एफ टू लीजिए, टू टू जा फोर हो जाएगा यार, फोर, टू का इमेज फोर होगा, ठीक है। एफ थ्री सिक्स बनेगा जाके ना, थ्री टू जा सिक्स, थ्री का इमेज सिक्स होगा, फोर का इमेज एट होगा, फाइव का इमेज ऐसे होगा आगे। क्या आपको दिख रहा है कि क्या वन का इमेज टू हुआ है तो क्या टू और किसी का इमेज हो सकता है इसमें से? होएगा नहीं किसी का। फोर और किसी का इमेज बनेगा जाके क्या? सिक्स और किसी का नहीं बनेगा, मतलब ये वन वन तो है, दो से दिख रहा है ये वन वन है, सबका सिंगल सिंगल है। अब ये ऑन्टो नहीं है, कारण है क्योंकि इस वन किसी का बन ही नहीं सकता। वन किसका बनेगा भाई? वन किसका है? वन तो किसी का है नहीं। अच्छा यहां पर अगर रियल नंबर दे देता, यहां पर are they देता, real number R to R, R to N दे देता, कुछ भी देता, यहां पर आर आ जाता। तो अगर यहां पर आर आ जाता ना तो हम देखते कि वन भी बन जाता, किसका? वन बाई टू का बन जाता।
हाँ बन जाता हूँ।
एक्स का वैल्यू वन बाई टू रखते, टू टू कैंसिल वन हो जाता, वन भी हो जाता, थ्री भी हो जाता, हो जाता कि नहीं हो जाता, फाइव भी हो जाता, सेवन भी हो जाता, सबका हो जाता।
भाई सब आ जाती है।
लेकिन अगर ये रियल नंबर होता तो हो जाता, लेकिन ये तो है नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर है तो ये हो नहीं सकता, मतलब वन किसी का नहीं हो सकता, थ्री किसी का नहीं हो सकता, फाइव किसी का नहीं हो सकता, सेवन किसी का नहीं हो सकता, मतलब ये छूट जाएंगे। और अगर ये छूट जाएंगे तो फिर अंटो रहा नहीं है। अंटो तो तब होता जब कोई नहीं छूटता है ना, तो ये अंटो नहीं है, वन वन है। यही हमको सिद्ध करना था, लिखना है उसी तरह से, कोई दिक्कत कोई दिक्कत लिख देंगे लिख देंगे, ठीक। तो आज की यहीं पर कहानी समाप्त करेंगे। अभी एन सी ई आर टी में एक तरीका और इस्तेमाल किया गया है, वो तरीका क्या है, वन वन और ऑन्टो सिद्ध करने का एक दूसरा तरीका होता है मैथमेटिकली, वो भी हम लोग सीखेंगे लेकिन कल, ठीक है। तो आज की क्लास में बस इतना ही, गुड बाय।